Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Gyankunj. जैसा कि आप सभी को पता है कि ज्ञानकुंज लाता है डेली क्विज। सो काफ़ी सारे बच्चों की ये रिक्वेस्ट थी कि सर Quiz के साथ साथ आप हमें क्विज की कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी भेजा करें। तो आज से हमने स्टार्ट किया है अपलोड करना प्रैक्टिस Math Puzzles. वैसे ही साइंस के, जीके के एंड अदर सब्जेक्ट्स के भी पजल्स आपको मिल जाएंगे हमारे चैनल पे। तो पजल Solve करने के लिए एंड पजल कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए आप कर दीजिए हमारा चैनल सब्सक्राइब। सो आइए आज के क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। सो, जैसा आप देख रहे हैं इस फिगर में ये जो पजल है सर्कल्स दे रखे हैं, सर्कल में नंबर है one four nine question mark twenty five thirty six forty nine sixty four eighty one. आपको मुझे बताना है कि ये जो ये वाला सर्कल है, जो एक ट्रायंगल का वर्टेक्स टाइप दिख रहा है आपको, ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा। सो, बच्चों काफी सिंपल क्वेश्चन है, आइए मैं थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ। तो जैसा आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा, आपने पढ़ा होगा संख्याओं का वर्ग निकालना, कि एक नंबर का स्क्वायर, अगर आप सिंगल डिजिट नंबर्स की बात करें तो अगर एक का मैं स्क्वायर निकालूं यानी वन का स्क्वायर तो वो होता है वन, टू का स्क्वायर होता है फोर, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन। तो बच्चों फोर का स्क्वायर क्या होगा, सिक्सटीन। तो इस वाले क्वेश्चन का हमारा आंसर हो जाएगा सिक्सटीन। ठीक है, तो यहाँ पे आएगा सिक्सटीन। वैसे ही देखिए फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर एंड नाइन का स्क्वायर एटी वन। सो ये जो सर्कल है जिसमें क्वेश्चन मार्क है, यहाँ कौन सा नंबर आएगा, आएगा सिक्सटीन। सो आइए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये भी काफी सिंपल है, तो मैं थोड़ा सा टाइम आपको देता हूँ, थोड़ा फटाफट जल्दी Solve करो एंड कमेंट करके बताओ कि यहाँ पर ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। जैसा आप सीरीज देख रहे हो, यहाँ पर है थ्री, यहाँ पे है फाइव, यहाँ पर है एट, यहाँ पे है थर्टीन, यहाँ पे है twenty two and question mark. ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा नंबर आएगा। सो स्टार्ट करते हैं एक्सप्लेन करना। थ्री, थ्री के बाद फाइव, फाइव के बाद एट, एट के बाद thirteen, twenty two, question mark. So कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि तीन में दो ऐड कर दिया पांच, पांच में तीन ऐड कर दिया आठ, तो अगर उस वो जो लॉजिक लगाएं तो आठ में चार ऐड होना चाहिए था तो बारह आना चाहिए था, बट यहाँ बारह नहीं है, यहाँ है थर्टीन। तो बच्चों जो इसमें लॉजिक लग रहा है वो ये है कि थ्री जो पहला नंबर है मैं थोड़ा ये आ, आपके लिए लेजर लाइट लेके आ, लेजर लेके आता हूँ। सो लेजर वापस ले आया हूँ मैं। सो, आप इस नंबर को थ्री को अगर टू से मल्टीप्लाई करोगे एंड उसमें वन माइनस करोगे so three multiply by two minus one तो आएगा फाइव। अगेन फाइव को टू से मल्टीप्लाई करो तो होता है टेन, लेकिन इस बार वन ना माइनस करके हमें माइनस करना है टू, तो five into two minus two यानी टेन माइनस टू एट। अब एट को अगेन डबल कर दो एंड जैसा आप देख रहे हो पहले यहाँ पर आपने जब मल्टीप्लाई किया तो एक माइनस किया, यहाँ पे मल्टीप्लाई किया तो टू माइनस किया। आप जब दो से मल्टीप्लाई करोगे तो करना है तीन माइनस, तो eight into two sixteen, sixteen minus three thirteen. Again thirteen का डबल कर दो एंड इस बार चार माइनस करना है, फोर माइनस करना है, तो थर्टीन का डबल होता है twenty six and twenty six में से फोर माइनस कर दिया तो ट्वेंटी टू। एंड अब ये बन गया बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, यानी हमें ट्वेंटी टू को करना है डबल, जो कि होगा ट्वेंटी टू का डबल कितना होगा फोर्टी फोर, एंड फोर्टी फोर में से कितना माइनस करेंगे, फाइव माइनस करेंगे, तो यहाँ क्या आएगा थर्टी नाइन। सो बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा तुम्हारा thirty nine. So thirty nine is the correct answer. आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन है काफी सिंपल। यहाँ पे है seven seven two one four three eight one two six five two one two four four question mark. So काफी सिंपल क्वेश्चन है एंड कई बार मैथ्स पजल क्वेश्चंस में ये क्वेश्चन आपको uh, आप अगर आप गूगल सर्च करेंगे तो का, काफी बार ये कॉमन क्वेश्चन है, काफी आपको गूगल सर्च में मिल जाएगा। सो आइए एक्सप्लेन करता हूं मैं इसका आपको सॉल्यूशन। सो जैसा आप देख रहे हैं ये है सेवन टू वन फोर। अगर आप इस कॉलम को के नंबर्स को ऐड कर दें तो सेवन प्लस टू होता है नाइन, नाइन प्लस वन होता है टेन एंड टेन प्लस फोर होता है फोर्टीन, वन फोर फोर्टीन। तो इसका सम आया फोर्टीन। वैसे ही आप इस पे यहाँ पे देखें three plus eight eleven, eleven plus one twelve, twelve plus two fourteen, यानी अगेन फोर्टीन आ रहा है। अब यहाँ आए फिर से six plus five eleven, eleven plus two thirteen, thirteen plus one fourteen, तो अगेन फोर्टीन आ रहा है। सो that means कि ये जो कॉलम है, ये वाला कॉलम, इसमें भी अगर हम इन सारे नंबर्स को ऐड करें तो सम कितना आना चाहिए, फोर्टीन आना चाहिए। तो यहाँ ये है two plus four six, six plus four ten, and ten में क्या ऐड करोगे बच्चों कि आएगा फोर्टीन, तो वो है हमारा आंसर फोर, फोर आएगा आंसर, ठीक है, फोर।
सो, अब करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। सो बच्चों काफी इजी ट्रिक लग रहा है इस वाले क्वेश्चन में। जैसा आप देख रहे हैं आपके पास जो नंबर्स हैं वो हैं, अगर मैं रो वाइज नंबर पढ़ूं तो three five three two four seven eight four three six two nine two eleven question mark. तो स्टूडेंट्स आपको बताना है कि ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। सो टेक your time, मैं थोड़ा सा लाइक पांच सेकंड का पोज लेता हूँ एंड आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि यहाँ पर ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। सो आइए अब एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। तो जैसा आप देख रहे हो ये जो रो वन है, अगर आप ऐसा सोचोगे ना कि कॉलम वाइज मैं सम करूं और सारे सम सबका सम इक्वल नंबर आएगा, तो ऐसा नहीं हो रहा है इस क्वेश्चन में। जैसा मैं एक बार करके देखता हूँ, three plus two five, five plus eight thirteen, thirteen plus six nineteen, nineteen plus two twenty one. तो इस कॉलम का जो सम है वो आ रहा है ट्वेंटी वन। वैसे यहाँ पर देखते हैं, five plus four nine, nine plus four thirteen plus two, thirteen plus two होता है फिफ्टीन एंड फिफ्टीन प्लस इलेवन हो गया ट्वेंटी सिक्स। तो इसका सम आया था ट्वेंटी वन, इसका सम आ रहा है ट्वेंटी सिक्स, यानी कोई पैटर्न नहीं आ रहा। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम सोचते हैं कि ये रो वाइज क्या बन रहा है सम। तो अगर आप सम करोगे three plus five plus three, तो ये आएगा आपका three plus five eight, eight plus three eleven. तो बच्चों इसका सम, इसका सम आ रहा है आपका इलेवन। अब इसको Solve करते हैं, two plus four six, six plus seven thirteen, तो इसका सम आ रहा है थर्टीन। थर्ड रो, बच्चों इसको रो बोलते हैं, ये ऐसे अगर हम पढ़ें तो ये रो कहलाता है, और अगर हम ऐसे पढ़ें तो ये कॉलम कहलाता है। तो अगर हम रो वाइज थर्ड रो पे आए, row one, row two, row three, so eight plus four twelve, twelve plus three fifteen, so इसका सम आ रहा है फिफ्टीन। तो देखिए एक पैटर्न पता चल रहा है, इलेवन के बाद थर्टीन, फिर फिफ्टीन, दो दो ऐड हो रहे हैं। तो यहाँ पर I think इनका सम सेवनटीन आ रहा होगा। सो आइए चेक करते हैं, six plus two eight, eight plus nine seventeen, yes seventeen ही आ रहा है इसका सम। यानी जो ये तीन नंबर्स हैं इनका सम क्या आना चाहिए, इनका सम आना चाहिए नाइनटीन। तो आइए चेक करते हैं। टू प्लस इलेवन होता है थर्टीन, थर्टीन में क्या ऐड करोगे कि होगा नाइनटीन। तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, क्या हो गया आंसर? इस क्वेश्चन का आंसर हो गया सिक्स। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन मार्क पर आएगा नंबर सिक्स। आइए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा ये फिगर, ये इमेज। अगेन आपको बताना है कि which number will replace this question mark. So बताएं आप मुझे, थोड़ा टाइम मैं वेट करता हूं। सो, आ, आप कमेंट करके बता सकते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का आंसर। सो हम पहुंच चुके हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर। सो कुछ नंबर्स हैं यहाँ पर, आ, अगर मैं थोड़ा बहुत सोचूं तो वो अगर कुछ लॉजिक लग सकता है तो वो आ, या तो रो वाइज सोच सकते हो आप कि ये नंबर ऐसे रो वाइज सोच सकते हो, कॉलम वाइज तो यहाँ कुछ नहीं है, तो अगर आप कुछ कर सकते हो तो रो वाइज ही सोच सकते हो। रो में मीन्स पंक्ति वाइज। इसमें नंबर देखो क्या है, इसमें नंबर देखो क्या है। सो, आप बताओ मेरे को कि कैसे करोगे आप ये क्वेश्चन सॉल्व, जल्दी जल्दी बताओ। चलो ठीक है, अब मैं एक्सप्लेन करता हूँ। सो, बच्चों जैसा आप देख रहे हो, मैंने बताया था आपको कि रो वाइज आपको कुछ लॉजिक सोचना है इस वाले क्वेश्चन में। सो थ्री प्लस नाइन क्या होता है? थ्री प्लस नाइन होता है ट्वेल्व। तो इन दोनों सर्कल के जस्ट एबव वाला जो सर्कल है, ये वाला सर्कल, इस पे देखो सम थ्री प्लस नाइन कितना होता है सम ट्वेल्व, तो ट्वेल्व ही है। अगेन नाइन प्लस टू क्या हो रहा है सम इलेवन। टू प्लस फोर क्या हो रहा है सम सिक्स। तो अब ऊपर और चलते हैं, twelve plus eleven twenty three, eleven plus six seventeen. तो इस वाले रो को बेस समझते हुए, आधार समझते हुए अगर आप ऊपर वाले सर्कल पे जाओगे तो आपको दो एडिशन सर्कल्स को सम करना है एंड उसके जस्ट एबव वाला जो सर्कल होगा वो आ जाएगा। अब देखते हैं नीचे क्या पैटर्न है। तो थ्री एंड नाइन, यहाँ क्या लिखा हुआ है, यहाँ क्या लिखा हुआ है सिक्स, यानी नाइन एंड थ्री का डिफरेंस, इनमें कितने नंबर, इस नाइन एंड थ्री में कितने नंबर का अंतर है वो लिखा हुआ है नीचे। सो नीचे मैं थोड़ा एरो बना देता हूँ ऐसे। सो नाइन माइनस थ्री सिक्स, तो अगेन सेवन, नाइन एंड टू में कितने का डिफरेंस होता है सेवन का। तो ये नाइन है, ये टू है, और उन दोनों के, उन दोनों का डिफरेंस सेवन नीचे लिखा हुआ है, ठीक है, तो नीचे सेवन लिखा हुआ है। तो वैसे ही टू एंड फोर का डिफरेंस नीचे क्या लिखा हुआ है टू।
अगेन सिक्स एंड सेवन का डिफरेंस वन लिखा हुआ है, तो सेवन एंड टू का डिफरेंस कितना आएगा? सेवन एंड टू का डिफरेंस आएगा, आएगा क्या आएगा क्या आएगा? फाइव। सो इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया? इस क्वेश्चन का आंसर हो गया फाइव। तो अब करते हैं आइए question number six. So question number six है हमारा, ये रहा फिगर, आ, एक स्टेयर टाइप फिगर दे रखी है हमें, यहाँ है क्वेश्चन मार्क एंड उसके आगे स्टेयर्स को अगर आगे बढ़ाएं हम लोग, स्टेयर्स पे आगे चढ़ें तो यहाँ पर है one seven two three ten four six nine nineteen. तो चलिए कुछ सेकंड्स में वेट करता हूँ, वेट करता हूँ कि आप में से कोई बच्चा करेगा इस क्वेश्चन का आंसर एंड उसके बाद करता हूँ मैं इसको डिस्कस। सो टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री, टिक टिक फोर, टिक टिक फाइव। सो आइए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को Solve करना। सो, जैसा लास्ट क्वेश्चन में हमारे क्वेश्चन में फिफ्थ में ट्रिक लगी हुई थी, वैसी ही कुछ ट्रिक लगी हुई है इस क्वेश्चन में। जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे है सिक्स, ये लिखा हुआ है सिक्स, यहाँ पे है टू। तो अगर आप सिक्स में से टू माइनस करेंगे तो क्या आता है? आता है फोर। ठीक है, आइए नीचे चलते हैं। नाइन में से थ्री माइनस सिक्स, थ्री में से टू माइनस, सॉरी थ्री में से वन माइनस टू। वैसे नीचे चलते हैं, नाइनटीन, ये है आपका नाइनटीन, नाइनटीन में से माइनस करो टेन तो कितना आता है? ये आ गया आपका नाइन। ठीक है, वैसे ही टेन, ये जो आपका टेन है, टेन में से माइनस करो सेवन, क्या आएगा? थ्री, थ्री आ गया। वैसे ही सेवन में से आप मुझे बताओ क्या माइनस करोगे कि आपका आंसर वन, आपका आंसर यहाँ पर वन आ जाए। तो सेवन में से, सेवन में से क्या माइनस करोगे, ठीक है, कि आपका आंसर आए वन। बताओ सेवन में से क्या माइनस करोगे? तो सेवन में से माइनस क्या करेंगे? सिक्स। तो सिक्स हो जाएगा इस वाले क्वेश्चन का आंसर। हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ फिर से आप देखिए, आपके स्क्रीन पर दिखेगा आपको एक इमेज एंड उस इमेज में हमारे पास इस बार है one two three four five, five two by two grid के स्क्वायर्स एंड एक स्क्वायर में आपको देखिए one two three four in circle in sorry ये जो छोटे छोटे स्क्वायर्स हैं वन टू थ्री फोर इनमें लिखे हुए नंबर्स। वैसे ही बाकी पांच स्क्वायर्स में भी यहाँ पे है one two seven five three four two two five five nine seven ten five thirty five sixty three fifteen twenty eighteen and question mark. आपको हमें बताना है कि इस वाले क्वेश्चन मार्क यहाँ जो है यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा।
सो फटाफट ट्राई करो इस क्वेश्चन को Solve करने के की। तो आइए अब मैं करता हूं इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन। सो बच्चों जैसा देखो यहाँ पे है टू, अगर मैं इस टू को इस थ्री में ऐड करूं तो क्या आंसर आएगा? Two plus three five, five, ठीक है। सो इस वाले स्क्वायर के और इस वाले स्क्वायर के अगर आप कॉरेस्पॉन्डिंग नंबर्स को ऐड करें, यानी जिस जो नंबर जिस पोजीशन पे है उसको वहां पे ऐड करें, तो आपको इस वाले स्क्वायर का ना वो नंबर्स मिलेगा। जैसे कि अगर आप वन में ऐड करते हैं फोर तो क्या आएगा? आएगा अगेन ये वाला फाइव। अब हम बात करते हैं ये वाला सेवन एंड ये वाला टू, तो सेवन प्लस टू क्या आ गया? नाइन। एंड अब फाइव प्लस ये वाला टू तो ये वाला सेवन, ठीक है। तो ऊपर वाले से लॉजिक समझ में आया। अब ट्राई करते हैं नीचे वाले स्क्वायर से ऊपर वाले स्क्वायर्स का कोई रिलेशन निकालने का, ताकि ये बीच में ये वाला नंबर बने। तो इस वाले में क्या लॉजिक लग रहा है, देखिए यहाँ पे है टू और यहाँ पे है टेन। सो आपको इस केस में क्या करना है, डिवाइड करना है। आप जब टेन को टू से डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा आपका ये रहा फाइव, ठीक है। तो फिर से वही कॉरेस्पॉन्डिंग नंबर्स का रिलेशन है, तो टेन डिवाइड बाय टू फाइव, ठीक है। तो अब ये वाला नंबर फाइव डिवाइड बाय वन, तो फाइव तो अगर वन से डिवाइड होगा तो फाइव ही आएगा, तो यहाँ फाइव ही लिखा हुआ है। वैसे ही ये क्या है, sixty three, sixty three divide by seven, जब सिक्सटी थ्री सेवन से डिवाइड होगा तो क्या आएगा? आएगा नाइन, और देखिए यहाँ पे आपको नाइन ही लिखा हुआ है। And thirty five divide by five seven. तो यहाँ पर आपने क्या देखा रिलेशन कि इस वाले स्क्वायर के इस वाले स्क्वायर के साथ कॉरेस्पॉन्डिंग नंबर्स को अगर आप डिवाइड करो तो आपके ये नंबर्स बनते हैं। तो वही लॉजिक लगेगा इस वाले स्क्वायर के साथ। तो फिफ्टीन, ठीक है, आइए ये देखिए, ये है आपका थ्री और ये है फिफ्टीन। तो जब आप फिफ्टीन को फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करोगे तो आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा आपका फाइव आएगा, ठीक है। और वही लिखा हुआ है यहाँ पे रहा है फाइव। कॉरेस्पॉन्डिंग नंबर्स देखने हैं। वैसे ही फोर एंड ट्वेंटी, जब ट्वेंटी फोर से डिवाइड होगा तो क्या आएगा? अगेन ये रहा फाइव।
ठीक है, फाइव आएगा। अब सो टू और यहाँ क्या है एटीन, तो एटीन डिवाइड बाय टू नाइन। तो बहुत सिंपल हो गया क्वेश्चन। यहाँ जो क्वेश्चन मार्क है हमें बताना है कि ये जो क्वेश्चन मार्क है, ठीक है, question mark number divide by क्या है यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर है टू, कि क्वेश्चन मार्क है डिवाइड बाय टू और आंसर क्या आना चाहिए, आंसर आना चाहिए आपका सेवन। तो मुझे बताओ आप के पास यहाँ पे कौन सा नंबर होगा, आपके पास यहाँ पर कौन सा नंबर होगा कि जब उसको टू से डिवाइड करें तो आंसर आ जाए सेवन। तो हमारा आंसर है फोर्टीन, ठीक है, वन फोर फोर्टीन। तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर हो गया आपका फोर्टीन। ठीक है, अगर आपको पजल्स पसंद आ रहे हैं और समझ में भी आ रहे हैं तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें। Subscribe Gyankunj on YouTube, play daily quiz. So आइए अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। सो क्वेश्चन नंबर एट में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर चार बड़े स्क्वायर्स हैं एंड एक छो, एक छोटा स्क्वायर यहाँ बीच में, मतलब छोटा नहीं सेम ही साइज का लगभग। सो कुछ ऐसे है कि यहाँ पर है थ्री, यहाँ पर है सेवन, यहाँ टू क्वेश्चन मार्क, यहाँ एक छोटे छोटे स्क्वायर्स बने हुए हैं, यहाँ पर है ट्वेल्व, यहाँ पे है नाइन, यहाँ पे है फाइव एंड यहाँ पे है सिक्स। सो आपको मुझे बताना है कमेंट करके कि यहाँ पर ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। सो मैं आपको पांच सेकंड देता हूँ, सोचिए एंड कमेंट करके बत-, कमेंट करके बताइए कि यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। एंड उसके बाद हम लोग करते हैं लॉजिक डिस्कस कि इस क्वेश्चन में क्या है ट्रिक। आइए अब हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर है नंबर सेवन, यहाँ पे है नंबर टू। अच्छा, अगर मैं सेवन को और टू को ऐड कर दूं तो क्या आएगा, सेवन प्लस टू क्या आएगा, नाइन। तो देखो करना क्या है कि ये जो डायगनली, डायगनली अगर आप इस वाले स्क्वायर में और इस वाले स्क्वायर के नंबर को ऐड करते हैं तो आपको इस वाले स्क्वायर का अपर स्क्वायर का जो अपर साइड में ये है अपर साइड में एंड ये है लोअर साइड में, तो अपर साइड के जो छोटे वाले स्क्वायर का ये वाला नंबर बन जाएगा। और अगर आप सेवन में से टू माइनस करते हैं, यानी अगर आप इन दोनों का डिफरेंस निकालते हैं तो सेवन माइनस टू होता है फाइव। ठीक है, तो वैसे ही अब डायगनली यहाँ भी देखें तो वही सेम लॉजिक लगेगा।
ठीक है, तो आपको क्या करना है, अगर यहाँ थ्री है तो मुझे सोच के बताओ कि यहाँ पर सोच तो सोचने वाला टाइम तो वैसे चला गया है, अब तो मैं ही आपको आंसर बताऊंगा। सो यहाँ है क्वेश्चन मार्क, यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा कि दिस प्लस दिस क्या बन जाए, ट्वेल्व बन जाए। सो यहाँ क्या आएगा बच्चों, सो हमारा क्वेश्चन क्या है कि क्वेश्चन मार्क, ठीक है, वो जो क्वेश्चन मार्क है उसमें क्या प्लस, सॉरी क्या प्लस तो हमें पता है कि क्वेश्चन मार्क में हमें प्लस करना है थ्री एंड बनना क्या चाहिए, आपका बनना चाहिए ट्वेल्व। तो किसी भी क्लास फोर्थ फिफ्थ सिक्स के स्टूडेंट को अगर आप ये क्वेश्चन पूछेंगे कि अगर ये अननोन है तो अननोन किसे कहते हैं, अननोन होता है हमारा एक वेरिएबल। तो अगर ये एक वेरिएबल है question mark plus three is equal to twelve, तो यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा, सो आपको क्या करना पड़ेगा, ट्वेल्व में से माइनस करना पड़ेगा, माइनस क्या करना पड़ेगा, थ्री। तो बहुत ही सिंपल है, आपका जो आंसर आएगा वो आएगा नाइन। सो अब देखिए कि अगर इस वाले क्वेश्चन, यहाँ जो क्वेश्चन मार्क है, अगर मैं यहाँ पे लिख दूं नाइन, तो nine, so nine plus three, upper वाले सर्कल का ये ट्वेल्व बन गया, और नाइन में से माइनस थ्री तो ये लोअर वाले का सिक्स बन गया। तो फिर से एक बार मैं आपको लॉजिक बता दूं इस क्वेश्चन के लिए कि आपको क्या करना था कि डायगनली देखना है, डायगनली, ठीक है। डायगनली अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर है आपका नंबर थ्री और यहाँ जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ आया नाइन, तो नाइन प्लस थ्री यहाँ पे आ गया ये वाला ट्वेल्व, और नाइन में से माइनस किया थ्री तो आ गया ये वाला आपका सिक्स। तो आपका इस क्वेश्चन मार्क के जगह पर क्या नंबर आएगा, सिक्स आएगा। सो चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। तो ये रहा आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। यहाँ पर लिखा हुआ है फाइव, यहाँ पे है seven, eleven, thirteen, seventeen and question mark. So देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये वाला, तो काफी सिंपल है। आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा। मैं लिखता हूं, बताना मैं क्या लिखने वाला हूं नंबर के बारे में, P R I M E, ठीक है। तो छोटी क्लास में आपने पढ़े होंगे प्राइम नंबर्स, ठीक है।
तो प्राइम नंबर में प्राइम नंबर जो होते हैं हमारे वो स्टार्ट होते हैं, किससे स्टार्ट होते हैं? टू से स्टार्ट होते हैं। तो टू होता है प्राइम नंबर, ठीक है, टू होता है, फिर थ्री होता है, फिर फाइव होता है, फिर सेवन, फिर एट नहीं होता, नाइन नहीं होता, टेन नहीं होता, फिर होता है इलेवन, फिर ट्वेल्व नहीं होता, थर्टीन, थर्टीन के बाद फोर्टीन नहीं होता है, फिफ्टीन नहीं होता है, सिक्सटीन नहीं होता है, सेवनटीन, सेवनटीन के बाद एटीन नहीं होता, नाइनटीन, ठीक है। सो ये हमारे प्राइम नंबर होते हैं। इसके बाद नाइनटीन के बाद क्या आएगा? Twenty three. सो वैसे ट्वेंटी थ्री की जरूरत नहीं है हमें, हमारा आंसर ऑलरेडी आ चुका है। तो अब आप इस पैटर्न में देखो, ये जो मैंने प्राइम नंबर्स लिखे हैं इसमें देखो हमारे पास है फाइव, फाइव के बाद है सेवन, देखो यहाँ पे ये रहा सेवन है ना, फाइव के बाद सेवन है, उसके बाद इलेवन, ये रहा इलेवन, ठीक है, एंड इलेवन के बाद थर्टीन, यहाँ भी थर्टीन है, ये रहा आपका देखो थर्टीन है, ठीक है, ऊपर इलेवन था, फिर थर्टीन, उसके बाद सेवनटीन, ये रहा सेवनटीन तुम्हारा, फिर नाइनटीन, तो यहाँ पे क्या आएगा? हो गया ना सिंपल क्वेश्चन काफी। बच्चों ये जो नंबर्स लिखे हुए हैं ना, ये आपको लिखे हुए हैं प्राइम नंबर्स, बस टू थ्री मिसिंग है, टू थ्री नहीं है यहाँ पर इस पैटर्न में। Five, seven, eleven, thirteen, seventeen and nineteen. अच्छा, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि सर डिफरेंस से भी हो सकता है, तो देखो डिफरेंस से नहीं हो पाएगा। फाइव में और सेवन में डिफरेंस है टू का, लेकिन सेवन से इलेवन में डिफरेंस है फोर का, फिर इलेवन से थर्टीन में डिफरेंस है टू का, थर्टीन से फोर्टीन में डिफरेंस है फोर का, तो सेवनटीन से यहाँ पे डिफरेंस टू का। तो वैसे देखा जाए तो आंसर तो वैसे डिफरेंस से भी आ रहा है, बट जो एग्जैक्ट रीजन है इस पजल का वो है प्राइम नंबर्स, ये है प्राइम नंबर्स। तो अगला नंबर आएगा, यहाँ का जो आंसर है क्वेश्चन मार्क का वो होगा नाइनटीन, ठीक है। सो अभी तक हम लोग कर चुके हैं नाइन पजल्स। अगर आपको सारे पजल्स अच्छे से समझ में आ रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें, उनसे भी पूछें ये पजल्स। एंड आप ज्ञानकुंज पर daily two P M Gyanopedia quiz competition में पार्टिसिपेट कर सकते हैं and you can win exciting prizes. But उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? उसके लिए आपको पहले हमारे चैनल को करना पड़ेगा सब्सक्राइब। तो आइए अब बढ़ते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ। तो ये है आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन। सो यहाँ पे है नाइन।
Nine two two zero three three five one and question mark. So again मैं आपको देता हूं पांच सेकंड्स एंड आपको करना है ये वाला क्वेश्चन हमारे लिए Solve. सो, चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। Tick tick one, tick tick two, tick tick three, tick tick four and tick tick five. So comment करके बताएं कि इस क्वेश्चन का क्या होगा आंसर। जरूरी नहीं कि आप इस क्वेश्चन का आंसर Solve करने के बाद ही कमेंट करें, आप पहले भी, जैसे अभी मैं ये क्वेश्चन पूछ रहा हूं तो आप कमेंट करके आंसर बता सकते हैं। अब आइए मैं करता हूं इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन। तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे है नाइन, यहाँ भी है नाइन एंड यहाँ है टू। सो हमें क्या करना है, हमें करना है नाइन प्लस नाइन, ठीक है, nine plus nine plus two. तो मैंने क्या किया, मैंने इन तीनों डिजिट्स को, यानी तीनों नंबर को, नाइन को नाइन नाइन, इन तीनों नंबर्स को प्लस कर दिया, nine plus nine plus two. So बच्चों बताओ कितना होगा। सो नाइन प्लस टू होता है, नाइन प्लस नाइन होता है एटीन, एटीन प्लस टू होता है ट्वेंटी, ठीक है। एंड यहाँ पे क्या लिखा हुआ है ये, अगर इस दोनों को क्लब करके पढ़ो तो ये क्या है, ट्वेंटी है। सो, हमें थोड़ा पैटर्न समझ में आया। अगर आप यही चीज, अब देखो आप इसमें, ठीक है, और इसमें ऊपर इन इस वाले इन इस वाले डिपार्टमेंट में और नीचे इस वाले डिपार्टमेंट में सेम लॉजिक लग रहा है। तो अकॉर्डिंग टू that logic यहाँ पे है फाइव, यहाँ पे है थ्री और यहाँ पे है थ्री। तो आपको क्या करना है, आपको फाइव प्लस थ्री प्लस थ्री करना है। तो फाइव प्लस थ्री प्लस थ्री कितना होता है, फाइव प्लस थ्री प्लस थ्री होता है इलेवन। तो यहाँ पे तो वन लिखा हुआ है ऑलरेडी, देखो यहाँ पे वन तो ऑलरेडी लिखा हुआ है। तो ये जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा ये, ये वाला नंबर है ना। सो हमारे क्वेश्चन नंबर टेंथ का आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर टेंथ का आंसर हो जाएगा वन, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के Quiz, सॉरी ये था हमारे, ये थे हमारे आज के टेन Math Puzzles. सो अगर आपको हमारे ये टेन पजल्स पसंद आए हों एंड आपको ये इंटरेस्टिंग लगे हों तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, हमारी वीडियो को लाइक कर दें एंड कमेंट करके बताएं कि आपको मैथ्स में इस पजल में कौन सा पजल, यानी क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर टेन तक कौन सा पजल ज़्यादा ट्रिकी लगा एंड ज़्यादा से ज़्यादा पजल्स कॉम्पिटिशन के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दो। Thank you, thank you so much.